कट्मी नगर निगम के निर्धारन रुपे 25 टोल नापे केशुल को खोले कर बस स्टेंट के बस संचालकों में आक्रोशी देखने को बिला साथी बस स्टेंट के दुकानदारों ने बस स्टेंट की विवस्थाओं को लेकर अपर कलेक्टर रामा नूस टोपो से बताया कि ना तो यहां समुचिक वेटने की विवस्था है ना पंके है और ना लाइट की बराबर विवस्था है और जगा-जगा बस स्टेंड परिसर में गंदगी का आलम हमेशा बना रहे था है उसके बाजुक बसों का टोल बस स्टेंड में नगर नीगम द्वारा लेनी की बार पही जा रहे है जो न्याय संगत नहीं है और हमसे टोल लेने का दिकार इस स्थिती में नहीं है पहले परिसर के अंदर के समुचित विवस्ता को नगर निगम प्रिशाशन को ठीक करना चाहिए जिससे यहां बाहर से आएवे यात्र को असुधाओं का सामना ना करना पड़े गंदगी में ना रहना पड़े और आने वाली यात्री को पेजल की समुचित विवस्ता हो और साफ सफाई पर विशेशा ध्यान देने की बात कही साथ ही बस स्टेंट के परिसर के अवे वस्ताओं को पड़े पर लाने की बात कही ना पानी बीने की विवस्ता पूरे बस स्टेंड में कहीं भी है दूसरी चीज जानवर भी आते हैं जो तो उसके कारण गंदगी भी पूरे बस स्टेंड में होती है है कशडा अलग पैलता है और अगर बस स्टेंड में प्राथी शुल्क और लगेगा भी तो हम यहाँ पे अपनी ज़िए क्णा करेंगें तोन हरो के नाम प defense वह हैं तिवर यहीं कमशनर ने विकास जुल्क के नाम पे देने को लिवाल होई कृसा करें से मुख निगम क्रेंडर तो किस बात का शुल्क ले रहे रहे हैं अकिरा जूप यूंप यूंप यूब नियुप क्या हुँ रहे हैं उसका उपयोग यू हो रहा है कि पानी पीने की विवस्ता नहीं है पासरासनिक जो लोग अधिगारी आहिए तो हुर अब देखते हैं अब देखते हैं विवस्ता शुरू होती है कि नहीं होती है अब देखते हैं जिलो में लिया जा रहा है तो आप अगे जब अपर कलेक्टर आए जै बात उनसे बात बोली गए तो नहीं नगर निकम के अंडर पर आ रहा है बैटक में यह बात आया थे कि वहाँ पर ब्यूस्ताइश नहीं है सफ़ाई नहीं है तो यहां बात प्रमड़ में आये हुए हैं तो यहां यह देखने में मिला है कि सफ़ाई समुची जिरूप से नहीं हो रही है हैं कि इनको नहीं कर आए है तो इसके लिए इसके लिए को कहा गया है Is सब्सक्राइब करने का प्रयास जैसा आपने कहा कि सब्सक्राइब करने का प्रयास किया जाएगा तो यहां सब्सक्राइब कर जाएगर का प्रयास करने केया लगे कि इस आप संब्सक्राइब में दिखन ऐसेशा रॉप कर साथ मैं इसका थी पार्किंग क्षुल्ट है जी एक कैसी रासि को सकता अलग स्पपार्वाश क्वेश priority. मेरी किया जाएगा तो तीनों चारों विंदों के आदा के लिए आज हमने यहां पर वनों किया था नगर निगम से संबंदें जो बिसा है सपाई का पानी का बेजल का और एक्टिशिटी का लाइट का वो सब काम नगर निगम पहे करेगा और अपना काम करवाएगा इसके अल सब्सक्राइब लगाएगा है और मैंने इसलिए आग्रह भी किया है कि सभी दुखांदा सभी बस बस वोनर्स को स्वेंडी इस बात का दिहान रखें कि बस साब करते समय कचला बस टेंट पहना पेंखे दुकांदार भी अपने दुकान के आगे डस्टिंग रखें और कचल सब्सक्राइब लोग उससे सामान खरीदते हैं उनको इसस्ट करें कि खाने के बाद रैपर या दूसरी चीज़ा है बस टेंट बना डालें पचला आदिक तर उसी का है यह नई चौकी बनाई जा रही है बसों से कुछ टोकन के लिए कि यहां पर आती है उनका जो नंबर है बसों का जो नंबर है वो भी उससे ट्रेस होगा और कितनी यह तक यहां पर रुखती है वो सब चीज़ी ट्रेस की जाएंगी इससे बसों की विवस्ता बस्टन की जो सीमित चमता है उसको देखती हो कैसे हम रवस्ताफन कर सकते हैं तो परिभान विभाग अच्छी तरीके लेकिं उसपे भी विकास सुल्क 25 रुपया बस वालों से लेने का जो प्रयास किया जा रहा है ऐसा क्यों विकास की मुल्ग सुबधा है तो गायब है यहां पर विकास के बहुत काम दूए है अभी भी हमने जो गेट लगाया है जो काउंटर लगा रहा है पीछे और जो रो इंको माई पारचर के यह रिपो